बिल्वाडा चली की मांडलगण नगर पालीका में सर्वदलिय वा सर्वसमाज की बैठक सरकीट हाउस में मांडलगण विधायक गोपाल खंडेलवाल, पूर विधायक एवं बीन कॉलेज उदेपूर के कारीकारी यदिश प्रदीप कुमार सिंग के सानितिम हुई बाठिक में सर्वसम्मती से वीर शिरोमणी महाराणा प्रताप की प्रतीमा महाराणा प्रताप समारक में लगाने का नडलगण लिया वहीं पूर्विधायक प्रदिप कुमार सिंग ने बताया कि मेवाड ही नहीं अपीतु हिंदुस्तान के आन बांचान महारणा प्रताप की 21 वीट उची विशाल प्रतिमा इस्थापित की जाएगी जो कि राजिस्तान की सबसे उची विशाल प्रतिमा होगी वहीं सर्वसमत्ती से निडले लिया के रेलवे स्टेशन के सामने दश्यरा मैदान में महारणा प्रताप इस्मारक बब विधी विधान एवा मंत्रो चार के साथ इस्थापना की जाएगी मही कारिकरम की दोरान सर्वसमाज की गढ़ मानने लोग मांडलगड बार एसोसियेशन के दिवक्तागण मांडलगड पूर पास्षत सही जन प्रतिनी दियों ने बढ़ चड़ कर हिसलिया तो आज मंडलगड के हमारे वर्तमान विधायक यहां के पूर ब्लॉग अद्धियक्ष नगरपाली का के पूर चेर्मेन साब पूर वाइस चेर्मेन साब और कई पारशदगान और मंडलगड के प्रभूद नागरिक बार एसोसियेशन के चेर्मेन भी उसमें आये हैं वकिल लोग भी बदा रहे हैं सीनियर वकिल के लाजी तमोली सब लोग यहां एकटे होकर सबने एक स्वर से कहा कि मारना प्रताव की मूरती यहां पर लगनी चाहिए यह मेवाड की धरती मैं तहीं कहूंगा कि इंदुस्तान की धरती मारना प्रताव की रिणी है इसलिए उस माहन वीर की यहां पर बहुत विशाल प्रतिमा लगई जाए उसके लिए स्थान को लेकर भी लंबी विस्तार पूरोग चर्चा हुई और सब लोगों के आम राए यह थी कि या तो किले पर या फिर यह जो मारना प्रताव पार्क बना हुआ है दशेरा मैदान में इसमें लगई जाए आम जदाता लोगों की राए थी कि मारना लगेसे वह लोगेसे वह विजिबल हो सिके है तेनिवाए